नमस्कार मेरे पहरे देश्वासियों पुरा विश्व इस समय संकट के बहुत बड़े गंभीर दोर से गुजर रहा है आमतोर पर कभी जब कोई प्राकृतिक संकट आता है तो वो कुछ देशों या राज्यों तक ही सिमित रहता है लेकिन इस बार ये संकट ऐसा है जिसने विश्व भर में पूरी मानव जाती को संकट में डाल दिया है जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था जब द्वितिय विश्व युद्ध हुआ था तब भी इतने देश युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे जितने आज कोरोना की इस बिमारी से है पिछले दो महने से हम दिरंतर दुनिया भर से आ रहे कोरोना वाइरस से जुड़ी चिंताजनक खबरें देख रहे हैं सुन रहे हैं इन दो महनों में भारत के 130 करोड नागरीकों ने कोरोना जैसी वैश्विक महामरी का डटकर मुकाबला किया है सभी देश्वासियों ने आवश्यक सावधानिया बरतने का भर्त्सक प्रयास भी किया है लेकिन बीते कुछ दिनों से एक ऐसा माहोल बन रहा है ऐसा लग रहा है जैसे हम संकर से बचे हुए है ऐसा लगता है सब ठीक है वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिंत हो जाने की ये सोच सही नहीं है इसलिए प्रतेग भरतवासी का सजग रहना सतक रहना बहुत आवशक है साथियों आप से मैंने जब भी जो भी मांगा है मुझे कभी भी देश्वासियों ने निराश नहीं किया है ये आपके आशिरवात की ताकत है कि हम सम्मिल करके अपने नरधारित लक्षों की तरफ आगे बढ़ रहे हैं प्रयास सफल भी होते हैं आज मैं आप सभी देश्वासियों से 130 करोर देश्वासियों से आप सबसे कुछ मांगने आया हूँ मुझे आपके आने वाले कुछ सब्ता चाहिए आपका आने वाला कुछ समय चाहिए मेरे प्यारे देश्वासियों अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाएं नहीं सुजा सका है और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है ऐसी स्थिति में हर किसी की चिंता बढ़ने बहुत स्वाभाविक है दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वाइरस और उसका प्रभाव ज्यादा देखा जा रहा है वहां अध्यान में एक और बात सामने आई है इन देशों में सुरुआती कुछ दिनों के बात अचानक बिमारी का जैसे विस्फोट हुआ है इन देशों में कोरोना से संकरमित लोगों के संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है भारत सरकार इस थीती पर इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रैक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए है हाला कि कुछ देश ऐसे भी हैं जिनोंने आवश्यक निर्णे भी किये और अपने यहां के लोगों को जादा से जादा आइसोलेट करके स्थीती को संभाला है और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है भारत जैसे 130 करोर की आबादी वाले देश के सामने और हम वो देश हैं जो विकास के लिए प्रैतनेशिल देश है और हम जैसे देश पर कॉरोना का यह संकट सामाने बात नहीं है आज जब बड़े-बड़े और विक्षित देशों में हम इस वैश्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा यह मानना गलत है और इसलिए इस वैश्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुग बातों की आवशक्ता है पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज एक सो तीस करोर देशवासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा कि हम इस वैश्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने कर्तवय का पालन करेंगे केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के दिशान, निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संकर्मित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संकर्मित होने से बचाएंगे साथियों, इस तरह की वैश्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ ऐसी स्थिति में जब इस विमारी की कोई दवा नहीं है तो हमारा खुद का स्वस्थ बने रहना ये सबसे पहली आवश्यक्ता है इस बिमारी से बचने और खुद के स्वस्त बने रहने के लिए दूसरी अनिवारियता है वो है संयम और संयम का तरीका क्या है बीड से बचना घर से बाहर निकलने से बचना आजकल जिसे सोशिल डिस्टंसिंग कहा जा रहा है कोरोना वैश्विक महामारी के इस दौर में ये सोशिल डिस्टंसिंग ये बहुती ज़्यादा आवशक है और कारगर भी है हमारा संकल्प और संयम इस वैश्विक महामारी के प्रभाव को कम करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है और इसलिए अगर आपको लगता है कि आप ठीक हैं आपको कुछ नहीं होगा आप ऐसे ही मार्केट में घुनते रहेंगे सरकोपर जाते रहेंगे और कॉरोना से बचे रहेंगे मैं समझता हूँ ये सोच सही नहीं है ऐसा करके आप अपने साथ और अपने प्रिये जनों को अपने परिवार के साथ अन्याय करेंगे इसलिए मेरा सभी देशवासियों से ये आगर है कि आने वाले कुछ सब्ता तक जब बहुत जरूरी हो तभी अपने घर से बहार निकलें जितना संभव हो सके आप अपना काम चाहे बिजनेस से जुड़ा हो आफिस से जुड़ा हो हो सके तो अपने घर से ही करें जो सरकारी सेवाओं में हैं अस्पताल से जुड़े हैं जनप्रतिनी दी हैं जो मिडिया कर्मी हैं इनकी सक्रियता तो आवशक है लेकिन समाज के बाकी सभी लोगों को खुद को बाकी भीड़भार से बाकी समारों से आइसोलेट कर लेना चाहिए मेरा एक और आग्रह है कि हमारे परिवार में जो भी सिनियर सिटिजन्स हो साट पैंसट वर्स की आयू के उपर के व्यक्ति हो वो आने वाले कुछ सब्ता तक घर से बाहर न निकलें मैं फिर से आग्रह करता हूँ साट पैंसट से उपर की आयू वाले हमारे सभी परिवार के जन गर से बाहर न निकलें हो सकता है कि वर्तमान पीड़ी पुरानी कुछ बातों से परिचित नहीं होगी लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं जो जब छोटा था उस समय हम अनुभव करते थे उस समय जब युद्ध की स्थिती होती थी तो गाउं गाउं ब्लेक आउट किया जाता था शिशे पर भी कागज लगा दिया जाता था बंद लाइट बंद रखी जाती थी लोग रात भर चौकी करते थे और युद्ध ना हो तो भी साल में एक दो भार तो वहां के जो नगरपाली काई होती थी वो जागुरू को करके ये ब्लेक आउट का डिल भी करवाती थी लोगों का आदद बनी रहे इसके इसके लिए प्रयास करती थी और इसलिए मैं आज प्रतेग देशवासी से एक और समर्थन मांग रहा हूँ ये हैं जनता कर्फ्यू जनता कर्फ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू इस रभी बार याने दो दिन के बाद बाईस मार्च को बाईस मार्च रभी बार को सुबह साथ बजे से रात नव बजे तक सभी देशवास्यों को जनता कर्फ्यू का पालन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरिक गरों से बाहर न निकले न सडक पे जाएं न महले में या सोसाइटी में इकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हाँ जो आवशक सेवाँ से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा क्योंकि उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरिक के नाते नहम जाए और हम देखने के लिए भी न जाएं सात्यों बाइस मार्च को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसाइयम देश हित में करतेवे पालन के संकल्पगा एक मजबूत प्रतीक होगा 22 मार्च को जनता कर्फ्यू की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तैयार करेंगे मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आगरे करूँगा कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें हमारे देश में कई संगठन है NCC है NSS है कई वा संगठन है Civil Society है खेलकुत के संगठन है कई प्रकार के संगठन है धार्मिक संगठन है सामाजीक संगठन है सब कोई सबसे मैं अनुरोद करूँगा कि अभी से लेकर रविबार तक इस जंता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुँचाएं लोगों को जागरुक करें आप ये भी कर सकते हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप इस वैश्विक महामारी के समझ में नागरिक को करने वाले काम जंता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं उनको बताएं मेरे प्यारे देश्वासियों ये जंता कर्फ्यू एक प्रकार्चे हमारे लिए भारत के लिए एक कसोटी की तरह होगा ये कॉरोना जैसी वैश्विक महामारी के खिलाब लड़ाई के लिए भारत कितना तयार है ये देखने और परेखने का भी समय है आपके इन प्रयासों के बीच जंता कर्फ्यू के दिन 22 मार्च को रविवार को ही मैं आप से एक और सहीयोग चाहता हूं साथियों पिछले दो महनों से लाखों लोग अस्पतालों में एरपोर्ट पर दप्तरों में सहर की गलियों में दिन रात काम में जुटे हुए हैं चाहे डॉक्टर हो नर्सीज हो हस्पिटल का स्टाफ हो सफाई करने वाले हमारे भाई बहन हो एरलाइन्स के कर्मचारी हो सरकारी कर्मचारी हो पुलिस कर्मी हो मीडिया कर्मी हो रेलिवे, बस, आटो, रिक्षा की सुविदा से जुड़े लोग हो होम डिलिवरी करने वाले लोग हो ये लोग अपनी परवा न करते हुए दूसरों की सेवा में लगे हुए है आज की परिस्तितियां देखें तो ये सेवाएं सामान्यन नहीं कही जा सकते आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं बावजुद इसके ये अपना करतव्य भी निभा रहे हैं हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं ये अपने आप में राष्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ती बनकर के खड़े हैं देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का संगठनों का कृतग्या है मैं चाहता हूँ कि 22 मार्च रविवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें और धन्यवाद कर अर्पित करने का तरीका भी देश के एक एक व्यक्ति को जोड सकता है रविवार को यहने जन्ता करिफ्यू के दिन शाम को ठिक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खीडकियों के सामने खड़े होकर पांच मिनिट तक रविवार को शाम को पांच बजे पांच मिनिट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता भेक्त करें उनका होसला बढ़ाएं उनको सल्यूट करें पूरे देश के स्थानिय प्रसासन से भी मेरा आग्रह है कि 22 मार को 5 बजे साहरन की आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुंचाए सेवा पर्मो धर्म के हमारे समस्कारों को मानने वाले ऐसे देश वास्यों के लिए हमें पूरी स्रद्धा के साथ अपने भाव व्यक्त करने चाहिए साथियों संकट के इस सबय में आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारी आवशक सेवाओं पर हमारे होस्पिटलों पर दबाव बढ़ना नहीं चाहिए ताकि हमारी होस्पिटल की व्यवस्थाओं को हमारे डॉक्टरों को हमारे पेरामेडिकल स्टाप को इस मामारी के लिए प्रात्फिक्ता देने की सुविदा बने और इसलिए मेरा सभी देशवाश्यों से आगर ये भी है कि रूटीन चेवकप के लिए अस्पताल जाने की हमारी जो भी आदत रही हो उससे बचना चाहिए जितना बच सके बचना चाहिए आपको बहुत जरूरी लग रहा हो तो अपनी जान पहचान वाली डॉक्टर आपके फैमिली डॉक्टर या अपने रिस्तेदारी में जो डॉक्टर हो उनसे फोन कर फोन पर ही उनसे आवशक सला ले ले अगर आपने इलेक्टिव सर्जरी जो बहुत आवशक न हो ऐसी सर्जरी उसकी कोई डेट ले रखी है तो मेरा आगर है कि इसे भी आगे बढ़वा दें एक महिना बयात की तारीख ले दे साथियों इस वैश्वीक महमारी का अर्थ ववस्ता पर भी व्यापक प्रभाव पड़ रहा है कोरोना महमारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने भारत सरकार के वित्तमत्री के नेत्रूत में फाइनास मिनिस्टर के नेत्रूत में सरकार ने एक कोविड नाइंटीन economic response task force इसके गथन का फैसला लिया है ये task force साहरे स्टेक होल्डर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फीडबेक लेते हुए हर परिस्तिती का आकलन करते हुए निकट भविशमय फैसले लेगी ये task force ये भी सुनिशित का गत है आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाये जाएं उन पर प्रभावी रुप से अमल हो निश्चित तोर पर ये महामारी ने देश के मध्यमवर्ख, निम्न मध्यमवर्ख और गरीब के आर्थिक हितों को भी गहरी क्षती पहुंचाये दी है संकड के इस समय में मेरा देश के व्यापारी जगत उच्च आयवर्ख से भी आगर हैं कि अगर संबव है तो आप जिन जिन लोगों से सेवाएं लेते हैं उनके आर्थिक हितों का ध्यान रखे हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में ये लोग दप्तर ना आप आएं आपके घर ना आप आएं ऐसे में उनका वेतन न काटे पूरी मानवियता के साथ संबेदन सिलता के साथ फैसला ले हमेशा याद रखिएगा उन्हें भी अपना परिवार चलाना है अपने परिवार को बिमारी से बचाना है मैं देश वासियों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूं कि देश में दूद्ध खाने पिने का सामान दवाईयां जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्यक चीजों की कमी ना हो इसके लिए तमाम कदम उठाये जा रहे हैं ये सप्लाई कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश वासियों से याग्रह है कि जरूरी सामान संग्रह करने की होड न लगाएं आप पहले जैसे करते हैं वैसे ही सामान रुप से ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग ये कता ही ठिक नहीं है उसको न करें साथियों पिछले दो महनों में 130 करोर भारतियों ने देश के हर नागरिक ने देश के सामने ये जो संकट आया है उस संकट को देश वासियों ने अपना संकट माना है भारत के लिए समाज के लिए देश वासियों से जो बन पड़ा है हर किसी ने किया है मुझे भरोसा है कि आने वाले समय में भी हम सभी देश वासि अपने कर्तवयों का अपने दाईत्वों का इसी तरह निर्वाह करते रहेंगे हाँ मैं मानता हूँ कि ऐसे समय में कुछ कठिनाईया भी आती है आशंकाओं और अप्फाओं का वातावरन भी प्यता होता है कई बार एक नागरिक के तौर पर हमारी अपेक्षाएं भी पूरी नहीं हो पाती फिर भी ये संकट इतना बड़ा है और वैश्विक है एक देश भी दूसरे देश को मदद नहीं कर पा रहा है ऐसी थिति में सारे देशवास्यों को इन दिक्कतों के बीच द्रड संकल्प के साथ इन कठिनाईयों का मुकाबला करने कई भी आवश्यक्ता है साथियों हमें अब भी अपना सारा सामर्थ खुद को बचाने के लिए कोरोना से बचने के लिए ही प्राथ्विक्ता देनी है आज देश में केंद्र सरकार हो राज्य सरकारे हो स्थानिय निकाय हो पंचायते हो जन प्रतिनिदी हो या फिर सिबिल सुसाइटी हर कोई अपने अपने तरीके से इस वैश्विक महामारिस्ते बचने में अपना योगदान दे रहा है आपको भी अपना पूरा योगदान देना है यह आवश्विक महामारी के इस वातावर्ण में मानव जाती विजई हो भारत विजई हो मेरे प्यारे देश्वासियों कुछ दिन में नवरात्री का पर्वा आ रहा है यह शक्ति उपासना का पर्वा है भारत पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़े इस संकल्प को ले करके आवश्चक संयम का पानन करते हुए आओ हम भी बचें देश भी बचाएं जग को भी बचाएं फिर एक बार मैं आग्रह करूंगा जनता कर्व्यू के लिए मैं आग्रह करूंगा सेवा करने वालों का धन्यवाद करने के लिए आपका भी बहुत बहुत